तो अब आते हैं आज के हमारे इस वीडियो के टॉपिक के ऊपर। नंबर वन, हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जो साइंटिफिक कम्युनिटी है वो इसके बारे में क्या बोलती है, उनकी क्या राय है। अब वो हम कैसे देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। गूगल पे जाकर के हमको सर्च करना है is masturbation harmful, करके देखते हैं क्या आता है। आप भी ये सर्च करके देख सकते हैं। यहां पर जो टॉप पे लिखा हुआ है that is masturbation can actually be good for your health, both mentally and physically, and it's pretty much the safest sex out there. There is no risk of getting pregnant or getting an STD. Masturbation is a normal act used by many to explore their body and feel pleasure. Despite the myths, there are no physical harmful effects. Whether you masturbate is up to you. It doesn't harm your body. The medical community considers masturbation to be a natural and harmless expression. यहां पे इस बात पे ध्यान देना, natural and harmless. अब यहां पर जो बात समझनी जरूरी है वो ये है कि masturbation भी एक्सेस में बुरी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। साइंटिफिक कम्युनिटी भी यही कहती है, और अगर लॉजिकली भी हम सोचें तो एक्सेस में हर चीज बुरी होती है। आप ज्यादा खाओगे, ज्यादा पियोगे, वो भी एक्सेस में बुरा है। लिमिट में खाओगे, लिमिट में पियोगे तो कोई बुरा नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीज यहां पर समझने वाली है वो ये है कि ये नेचुरल है, ये कोई अननेचुरल नहीं है, बल्कि सेक्सुअली अपने डिजायर्स को रिप्रेस करना वो अननेचुरल है। इस टॉपिक के ऊपर मैं अब तक दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, दोनों के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और कहीं भी मैंने ये नहीं कहा है कि आप इसको एक्सेस में करिए। मैंने क्या बात करी है, क्या वर्ड बार बार यूज किया है, that is moderation, that is balance. अगर आप ध्यान से मेरी उन दोनों वीडियोस को देखेंगे तो मैंने कहीं पर भी ये नहीं कहा है कि आप 10-12 साल की एज से ही masturbation करना शुरू कर दो। मैंने क्या कहा है कि जब आप लीगली एलिजिबल हो जाते हो इस तरह की वीडियोस देखने के लिए या शादी करने के लिए, उसके बाद में masturbation करने में कोई बुराई नहीं है। तो मान लेते हैं कि 18 साल की एज में आपकी शादी हो जाती है, जो कि लीगली अलाउड है इंडिया में, और इसको दुनिया की कोई ताकत चैलेंज नहीं कर सकती है। उसके बाद में क्या आप sex नहीं करोगे? क्या sex करना गलती है? अगर ये गलती है और कोई कहता है कि ये गलती है, तो जो ये बात बोल रहा है वो खुद एक गलती का नतीजा है। क्योंकि अगर उसके माँ-बाप ने ये गलत काम नहीं किया होता, अगर आप इसको गलत समझते हैं तो, तो इंसान भी इस दुनिया में नहीं होता। तो यहां पर सिर्फ इतनी सी बात समझनी है कि sex कोई गलत काम नहीं है, कोई चोरी नहीं है, कोई क्राइम नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं है कि जिसके लिए आपके अंदर गिल्ट आए कि मैंने कुछ गलती कर दी है। ये कुछ भी गलत नहीं है, ये नेचुरल है और पार्ट ऑफ लाइफ है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता है। अब आते हैं फैक्ट नंबर 2 के ऊपर। जो भी लोग नो फैप के बारे में बात करते हैं वो ज्यादातर क्या करते हैं, वो आपको सिर्फ इसके बेनिफिट्स बताते हैं। नो डाउट इसके बेनिफिट्स हैं, बट आपको यह भी समझना है कि इसके नुकसान क्या है। लाइफ में हर चीज का प्लस भी होता है और माइनस भी होता है, प्रोज भी होते हैं, कॉन्स भी होते हैं। कोई भी आप दवाई खाते हो तो उसका बेनिफिट भी होता है और नुकसान भी होता है। तो डॉक्टर को समझना होता है कि इस दवाई का फायदा ज्यादा है या नुकसान ज्यादा है इस कंडीशन में, as per the condition of the patient. तो अब आराम से ये समझने की कोशिश करते हैं कि sex डेप्रिवेशन के या sex रिप्रेशन के क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं। Difficulty in sleeping and body tension. इसके पीछे जो लॉजिक है वो बहुत ही सिंपल है। वो क्या है कि ये जो सेक्सुअल एनर्जी है, ये बेसिकली क्या है, एक एनर्जी है, जैसे कोई भी एनर्जी होती है। तो जब एनर्जी जरूरत से ज्यादा बढ़ जाती है तो हम एक्साइटेड होने लग जाते हैं और एंशियस होने लग जाते हैं, और जब एनर्जी कम हो जाती है तो हम लेजी हो जाते हैं। तो ना एनर्जी का बहुत ज्यादा होना अच्छा है, ना बहुत कम होना अच्छा है। फिर चाहे वो सेक्सुअल एनर्जी हो या एनर्जी जो हमको खाने से मिलती है, पीने से मिलती है या सनलाइट से मिलती है, वो एनर्जी हो, ना एनर्जी ज्यादा अच्छी है ना कम अच्छी है। और इसके कुछ इमोशनल साइंस भी हैं, जैसे कि anxiety, lack of clarity and confusion in life, in thinking. और इसका एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट क्या है कि जब भी आप अपने आप को sex करने से या मैस्टरबेट करने से रोकते हो तो आपको अपने आप को कुछ ना कुछ ऐसा बोलना पड़ेगा कि जिससे कि आप अपनी will power को यूज करके अपने आप को रोक सको। और जब ऐसा कुछ आप बोलते हो तो there is a strong possibility कि आपके अंदर नेगेटिव फीलिंग्स और नेगेटिव इमोशंस आने लग जाएंगे sex की तरफ। फिर उसके बाद में जब आप किसी रिलेशनशिप में जाओगे तो आपके लिए प्रॉब्लम भी हो सकती है। और एक सबसे बड़ा और सबसे गंदा जो इसका साइड इफेक्ट होता है वो होता है feelings of guilt and shame. यानी कि क्या कि जब आपके दिमाग में ये बैठ जाएगा कि ये करना गलत है, उसके बाद भी आपके अंदर ये डिजायर्स उठेंगे। अरे डिजायर्स को कैसे रोकोगे, इन थॉट्स को कैसे रोकोगे? जब भी ये डिजायर्स उठेंगे, जब भी ये थॉट्स उठेंगे तो आपको क्या लगेगा कि मैं कुछ बहुत ही गलत कर रहा हूं। तो जब वो थॉट्स आएंगे और जब वो डिजायर्स आपके ऊपर हावी हो जाएंगे और जब आप बार-बार कोशिश करने के बाद भी फेल होगे, फेल मतलब क्या कि यानी कि आप मैस्टरबेट करोगे या sex करोगे, तो उसके बाद में आपके अंदर एक गिल्ट आएगा। And this will create stress and that can lead to anxiety and even depression for that matter. तो ये था दूसरा पॉइंट। अब आते हैं तीसरे पॉइंट पे। अगर आप किसी रिलीजियस या स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन के साथ में जुड़े हुए हैं और जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वहां पर जो भी प्रैक्टिसेस होती हैं, अगर उसकी वजह से आप sex या masturbation नहीं कर रहे हैं तो that's absolutely fine, क्योंकि ये आपकी मर्जी है, आपकी लाइफ है, आप जो चाहे जैसे चाहे वैसे जी सकते हैं। और मैं कोई नहीं होता ये आपको बोलने वाला या आपको बताने वाला कि आपको अपनी लाइफ के साथ में क्या करना है। That's your call. Last but not the least, कुछ भी करने से पहले आपको अपने आप से ये क्वेश्चन पूछना है कि जो भी मैं कर रहा हूं वो कर क्यों रहा हूं, मेरी लाइफ का पर्पस क्या है, मेरा गोल क्या है, क्या है जो मैं अपनी लाइफ में अचीव करना चाहता हूं अगले पांच साल में या दस साल में। अपने आप से पूछो तो हो सकता है जब इस तरह के क्वेश्चंस आप अपने आप से पूछोगे तो आपको क्लियर कट एक आंसर मिलेगा। वो आंसर क्या हो सकता है कि मुझे एक बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे एक बहुत बड़ा क्रिकेटर बनना है, मुझे एक बहुत बड़ा सिंगर बनना है। अब अपने आप से ये क्वेश्चन पूछो कि जो भी आपके आइडल हैं, यानी कि ऑलरेडी जो बहुत बड़े एंटरप्रेन्योर्स हैं, बहुत बड़े क्रिकेटर्स हैं, बहुत बड़े सिंगर्स हैं, क्या वो पूरी तरह से sex को छोड़ करके, masturbation को छोड़ करके वहां तक पहुंचे हैं? अपने आप से ये क्वेश्चन पूछो। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने ओपनली बात किया है अपनी sex लाइफ के बारे में। तो sex का और सक्सेस का कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है आपस में। इनडायरेक्टली तो किसी भी चीज को हम किसी से भी जोड़ सकते हैं, but there is no direct connection.
किसी भी फील्ड में जो लोग सक्सेसफुल हुए हैं उसमें 99% लोग ऐसे मिलेंगे जिन्होंने एक मॉडरेट लाइफ जी है, यानी कि वो लोग ना तो इंडल्ज हो गए हैं पूरी तरह से sex में, ना उन्होंने sex को पूरी तरह से छोड़ दिया है, उन्होंने बीच का रास्ता पकड़ा है, यानी कि एक मॉडरेट लाइफ। तो अगर आप एक्सेस में masturbation कर रहे हैं या पॉर्न देख रहे हैं तो अपने आप से एक क्वेश्चन पूछोगे ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं, तो आपको एक क्लियर कट आंसर मिलेगा कि मेरी लाइफ में ढंग का कुछ करने के लिए है ही नहीं। तो that is the problem. अगर आपके पास में कुछ भी ढंग का होगा अचीव करने के लिए अगले 5 साल में, 10 साल में कोई गोल होगा, कोई पर्पस होगा, जीने की कोई एक्चुअल में वजह होगी, आपको एक ब्राइट अपना फ्यूचर नजर आ रहा होगा, आपके माइंड में एक विजन होगी, तो इन सब चीजों में आप ज्यादा इंडल्ज हो ही नहीं सकते। किसी भी हैबिट को छोड़ा नहीं जा सकता है, उसको रिप्लेस किया जा सकता है। तो अगर आपकी ये हैबिट पड़ गई है पॉर्न देखने की या मैस्टरबेट करने की, तो इस हैबिट को छोड़ने का कोई तरीका नहीं है। एक नई हैबिट बना लो तो धीरे-धीरे ये वाली जो हैबिट है अपने आप ही कम होने लग जाएगी और दूसरी हैबिट टेक ओवर कर लेगी और आपकी लाइफ एक अलग डायरेक्शन में चली जाएगी। ये तरीका होता है अपने आप को बदलने का या किसी भी हैबिट को बदलने का। Wish you all the best for your future.